इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
एलो जेल एक शीतलन वार्मिंग प्रभाव पैदा करके गठिया, मांसपेशियों और पीठ दर्द जैसी स्थितियों में दर्द और सूजन से तेजी से राहत देता है। यह त्वचा को ठंडा और फिर गर्म महसूस कराकर काम करता है। त्वचा पर ये भावनाएं आपको दर्द महसूस करने से विचलित करती हैं। एलो जेल सबसे अच्छा काम करता है यदि दर्द के पहले लक्षणों के रूप में उनका उपयोग किया जाता है। दवा की एक पतली परत प्रभावित क्षेत्र पर दिन में तीन से चार बार से अधिक न लगाएं और धीरे से और अच्छी तरह से रगड़ें। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। प्रभावित क्षेत्र को साफ करके सुखा लें और जेल लगाएं। लगाने के बाद अपने हाथ धोएं जब तक कि हाथ प्रभावित क्षेत्र न हो। डाइक्लोफेनाक डायथाइलेमाइन और methyl salicylate non steroidal anti inflammatory drugs यानी कि एनएसएआईडी हैं, जो दर्द और सूजन यानी कि लालिमा और सूजन पैदा करने वाले केमिकल मैसेंजर यानी कि प्रोस्टाग्लैंडीन को निकलने से रोकते हैं। ओलियम लिनी में आवश्यक फैटी एसिड होते हैं जो सूजन को कम करते हैं और रक्त परिसंचरण में सुधार करते हैं। मेंथॉल त्वचा पर शीतलन प्रभाव पैदा करता है। मेंथॉल रक्त वाहिकाओं को पतला करता है जिससे ठंडक का एहसास होता है, जिसके बाद एनाल्जेसिक प्रभाव होता है। मेंथॉल एक पैठ बढ़ाने के रूप में भी कार्य करता है, त्वचा पर लागू होने पर दवाओं के प्रवेश को बढ़ाता है, जिससे कार्रवाई की तेजी से शुरुआत होती है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।